हेलो विवर्स वेलकम टू माँ यूटीब चैनल आरोगे वर्धनी फ्रेंट्स अजवाइन आउशिद्य गुनों का बंडार है यह स्रीपना खाने का स्वाद बढ़ाता है बल्कि आपके पेट से जुड़ी बिमारियों को भी दूर करता है इसका उपयोग घरों में केवल न मसाले में बल्कि घरेलों कई बिमारियों में भी यह मदद करता है तो फ्रेंट्स आईए जानते हैं अजवाइन से होने वाले लाब अजवाइन में थाइमौल नामक पाया जाता है ये केमिकल गैस्ट्रिक दर्वयों को बाहर निकाने में पेट की मदद करता है जिससे की पाच्चन के क्रिया सुचा रूप से काम करती है अपच्च बच्चों के पेट में दर जैसी समशवा है में भी यह मदद करता है यह पेट की बिमारियों को दूर करता है यहाँ खाना जिल्दी पचाने में मदद करता है अजवाइन पाचन समस्या में भी बहुत लाब पोचाता है चीनी के साथ एक वड़ा चमच अजवाइन चबाने से पचसे छुटकारा मिलता है यह चीनी के बिना भी आप इसे सेवन कर सकते हो सिर्दर्द होना एक आम समस्या है पर अगर आपको सिर्दर्द काफी समय से हो रहा है तो आप अजवाइन का पानी पिए आपको सिर्दर्द में भी रहत मिल सकेगी मुहू से जूड़ी बिमारियों में भी यह काफी लाबदायक है अगर आप रोजाना सुबह इसका पानी पिते है तो दातों का दर्द और मुह की बजबू की प्राब्लेम भी इससे दूर हो सकती है अजवाइन का पानी पीने से शरीर का मेटाबूलिजम बढ़ता है इसी कारण शरीर में कार्ब तता फैट को यह बर्ण करता है अजवाइन वजन घटाने में भी बहुती लाबकारी सिद्ध होता है यह शरीर के मेटाबूलिजम को भी तेज़ी से बढ़ाता है ताकि आपको वजन घटाने में परिशानी नहों, अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं, तो ऐसे में आपको रोजाना सुबह अजवाइन का पानी पीना चाहिए, ऐसा करने से हमारे शरी का मेतैबुलिजम बढ़ता है और वजन दिरे-दिरे घडता है, हर सुबह अजवाइन का पानी पीने से diabetes की समस्या दूर होती है डाइरिया से बचने के लिए पी अजवाइन का पानी आप पी सकते हो इसके लिए आपको दिन में कम से कम दो बार अजवाइन का पानी पीना चाहिए एज़िडी से राहत पाने के लिए भी हम अजवाइन का पानी पी सकते है अपच में अजवाइन काफी फाइदे मंदर हता है अगर आप सर्दी खासी से परेशान है तो अजवाइन के पानी में एक चुटकी काला नमक मिलाकर पीने से खासी दूर हो जाएगी गरम पानी के साथ अजवाइन लेने से शरीर में खासी और बलगम को निश्कात किया जा सकता है यहाँ ब्रोकाइट्स और अस्तमा के इलाज के लिए भी बहुत उपयोगी है इसे दिन में दो बार गूर के साथ सेवन किया जा सकता है आपको निच्चित ही लाब होगा अगर आपको अत्यदी करक्तस्त्रा और नियमित मासिक धर्म है तो इस समय में मेलाओ को अजवाइन का पानी पिने में पिने से बहुत लाब होता है रात में पानी से पिलाओ को काफी फायदा होता है रात में पानी से भरे मिट्टी के बर्तन में मुट्टी बर अजवाइन बिगा दे सुबह उन्हें पिसकर पिले धेरे धेरे आराम आपको मिलतार हेगा अजवाइन बंदनाक अधि सर्दी के लक्षोनों का इलाज करने के लिए सबसे अच्छा प्राकुरूतिक तरीका है रहत के लिए गरम पानी में अजवाइन डालकर आप भाप ले नाक तुरंत खुल जाएगे और सर्दी में भी काफी आराम मिलेगा अजवाइन सुजन, फोडो, पिंपल्स या एक्जिमा में बहुत असरदार है निम्बुक के रस के साथ अजवाइन का बीच का पेस्ट बना लिया सुजन को दूर करने में सायोक होता है अजवाइन का तेल गठिया के दर्व के लिए भी काफी उपयोगी माना जाता है अजवाइन के तेल के साथ नेमित रूप से प्रवावित जोडों पर मालिश करने से दर्व में रहत मिलती है और गठिया रोग ठीक होने लगता है अजवाइन पाउडर के साथ दही का मिश्रन बना ले एक पूरी रात के लिए चेहरे पर इस पेस्ट को लगाने से मुहा से और निशान को यह हलका कर देगा अच्छी परिणाम के लिए सुबह गुनगोने पानी से दोली अजकल के लाइट स्टैल में नीन आना एक बहुत ही परिशानी बन जाती है अगर आप भी नीन से नीन ना आने से परिशान है तो रोजा ना सोने से पहले एक कप अजवाइन का पानी पिए जिससे आपको अच्छे से नीन आ जाएगी यह थी आजवाइन के गून और उसके फायदों के बारे में जान करी अगर से आपको मेरा यह वीडियो पसे ना आ रहा है तो प्लीज लाइक कीजे मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले मेरा यह वीडियो आपके फ्रेंट से और रिडिक्री में ज़रू शेयर करें तो फ्रेंट टेक केर स्टे हिल्दी थैंक वा वचिंग मा वीडियो